आज फिर से मैं इसी उलझन का शिकार थी। जैसे ही मैं नहाने के लिए वॉशरूम में जाती, मुझे लगता कोई अजीब सी नज़र है जो मुझे देख रही है। मैं चारों तरफ नज़र घुमाकर देखती, लेकिन मुझे वहाँ कोई भी नज़र नहीं आता था। मेरे वॉशरूम में सिर्फ एक ही रोशनदार था जिसे मैं अच्छी तरह से बंद कर देती थी, लेकिन फिर भी ऐसा लगता था जैसे चारों तरफ दीवारों पे आंखें गड़ी हुई है जो मुझे देख रही है। मैं कोई बहमी किस्म की औरत ना थी, लेकिन अब पूरा वॉशरूम देख चुकी थी, कहीं कुछ भी मुझे नज़र नहीं आया था। मैं जैसे ही नहाने जाती, जल्दी बाहर निकल जाती। कभी-कभी तो मुझे लगता कि शायद मैं किसी दिमागी बीमारी में गिरफ्तार हो चुकी हूँ। आज भी मैंने बहुत जल्दी से शावर लिया और फटाफट से कपड़े बदलकर वॉशरूम से बाहर आ गई। पिछले कुछ महीने से मेरे साथ यही हो रहा था। मुझे हर वक्त ऐसा महसूस होता मैं किसी की नज़रों में हूँ या मुझे कोई नज़र देख रहा है, और इसी बात की वजह से मैं इस कदर परेशान थी कि शायद लफ्ज़ों में अपनी परेशानी को बता नहीं सकती थी। ना तो कोई जवान खूबसूरत हसीन लड़की थी, मैं किसी पे शक नहीं कर सकती, बल्कि उम्र के जिस हिस्से में थी वहाँ पे कोई भी ऐसी हरकत मुझ जैसी औरत के साथ करने का सोच भी नहीं सकता था। और मेरे घर में हम सिर्फ दो ही शख्स थे, एक मैं और एक मेरा बेटा। मेरे पति के देहांत के बारह साल बाद बीत चुके थे। मेरे पति के किराने की दुकान थी और इसी किराने की दुकान से हमारा गुजर हो रहा था। अब तो मेरा बेटा भी नौकरी करने लगा था। वह सुबह को ऑफिस जाता तो शाम को ही वापस आता। पूरा दिन घर में मेरे अलावा कोई नहीं होता था। नौकरानी भी आती और काम करके चली जाती। फिर ये कौन सी नज़रें थी जो हर वक्त मेरा दीदार करती थी। मुझे लगता था जैसे मैं किसी की नज़रों में जाल में फंस चुकी हूँ, कोई हर पल मुझे देखता है। और भी जब भी नज़रें वॉशरूम में मुझ पे पड़ती तो मुझे एक अजीब सी उलझन होती। मैं अपनी तकलीफ़ को बयां नहीं कर पा रही थी। मैं इसी तकलीफ़ से गुजर रही थी क्योंकि मेरे सामने कोई ना था और ये एक ऐसी बात थी जिसे मैं अपने बेटे से इसका जिक्र नहीं कर सकती थी। वो मेरे बारे में क्या सोचता, मेरी बात को कैसे लेता। शाम को जब मेरा बेटा आशीष घर वापस आया तो मैंने खाना गरम करके सामने रख दिया। मैं किसी गहरी सोच में थी जब मेरे बेटे ने कहा, आप किन सोचों में गुम हैं? इसकी आवाज़ पे मैं चौंक गई थी।
मैंने नहीं में सर हिला दिया। मैं इसे क्या बताती जिस बात का मुझे खुद भी ठीक से पता नहीं था। बहरहाल मेरे बेटे का रवैया मुझसे उखरा ही रहता था। मैं इसे हमेशा बात करते हुए हिचकिचाती थी। एक बार मैं रात को आशीष को दूध का ग्लास उसके कमरे में देने गई तो वो अपने लैपटॉप में इस कदर बिजी था, मेरे आने का उसे पता नहीं चला था। मैं इसके पास आई और साइड टेबल पे दूध का ग्लास रख दिया। इससे पहले कि मैं वापस पलटती, इसके लैपटॉप पे जो मंजर मेरी आंखों ने देखा, मेरी तो रंगत ही उड़ गई थी। फौरन ही आशीष ने लैपटॉप बंद कर दिया। मुझे देखकर घूरने लगा, कहने लगा, ये क्या तरीका है किसी के कमरे में आने का? आपने दरवाजे को बजाया क्यों नहीं? मैं एकदम से घबरा गई थी। मैंने माना ये मेरी गलती थी, मुझे दरवाज़ा बजाकर आना चाहिए था, लेकिन वो मेरा बेटा था, इसीलिए मैं यूं ही चली आई। लेकिन ये नहीं जानती थी कि वे सब कुछ। बहरहाल मैं कमरे से बाहर निकलकर अपने कमरे में आ गई। अपने बेड पे बैठकर अपने दोनों हाथों से अपना सर पकड़ लिया। मेरे दिमाग में अगला ख्याल आया, उससे मेरी रूह को हिलाकर रख दिया। नहीं नहीं नहीं, मुझे ऐसा नहीं सोचना चाहिए, वो मेरा बेटा है, ऐसे कैसे कर सकता है। मेरा दिमाग फिर से सोचने पे मजबूर हुआ था। मेरी आंखों से तकलीफ के आंसू बहने लगे थे। जो कुछ मेरे दिमाग में घूम रहा था, ये सोचना भी मुझे पाप लग रहा था। मैंने खुद को झटका और समझाया कि नहीं, ऐसा मुमकिन ही नहीं है, कोई भी बेटा अपनी माँ के साथ ऐसा नहीं कर सकता। लड़के इस उम्र में ऐसी गलती चीज़ देख लेते हैं, लेकिन इसका मतलब ये नहीं जो मैं सोच रही हूँ। बड़ी मुश्किल से मैंने खुद को नॉर्मल किया था। एक दिन मैं सहन में धुले हुए कपड़े सुखा रही थी कि जब सामने की घर की छत से मुझे लगा कि किसी कैमरे की फ्लैश मुझ पे पड़ी है। मैंने हैरानी से पलटकर देखा, किसी की परछाई सी नजर आई, जैसे वहाँ कोई खड़ा मुझे घूर रहा हो। मगर जैसे ही मेरी नज़र पड़ी, ऐसा लगा कोई वहाँ से पीछे हटा हो। मैंने गौर से देखने की कोशिश की, लेकिन सामने की छत पे मुझे उस वक्त खाली नज़र आ रही थी। लेकिन मुझे पूरा यकीन था कुछ देर पहले कोई वहाँ खड़ा हो मुझे ही देख रहा था और किसी ने शायद अपने मोबाइल से मेरी तस्वीर ली थी।
मेरा दिल बुरी तरह से धड़कने लगा था। इस मोहल्ले में आए हुए हमें अभी कुछ ही महीने हुए थे और जब हम इस घर में आए थे मैं परेशान होकर रह गई थी। मुझे हर वक्त ये महसूस होता कि मैं किसी की नज़रों में हूँ और कोई मुझ पे ध्यान दे रहा है। आसपास के मोहल्ले में अभी तक किसी से मिल नहीं पाई थी। कुछ मेरा नेचर भी अलग अलग रहने लगा था और मेरा बेटा भी शक्की मिजाज का था। मोहल्ले में आते ही उसने मुझे कहा था कि आपको ज़्यादा मोहल्ले में मेलजोल बढ़ाने की ज़रूरत नहीं, बस अपने घर पे ही रहिएगा। आशीष मेरा सौतेला बेटा था। बहुत कम उम्र में ही मेरे बाप ने मेरी शादी आशीष के बाप से कर दी थी, क्योंकि मैं एक गरीब परिवार की लड़की थी। आशीष के पापा मुझसे 20 या 22 साल बड़े थे। मेरी शादी को आठ साल ही गुजरे थे कि मेरे पति चल बसे। मैं सत्रह साल की थी जब मेरी शादी हुई थी और 25 साल की उम्र में मैं विधवा हो गई थी। पति के देहांत को अभी 12 साल ही गुजरे थे। मैं देखने में भी अभी जवान ही लगती थी। अक्सर कहीं माँ बेटे जाते तो लोग मेरे बेटे से कहते कि शायद मैं इसकी बड़ी बहन हूँ और शायद ये वजह थी कि आशीष मुझसे एक तरह की चिढ़ हो चुकी थी। वो मुझे घर से बाहर नहीं निकलने देता था। मुझे हल्के कलर के कपड़े बनाकर देता था। कहता था कि आप मेरे बाप की विधवा हैं, मुझे इसी रूप में अच्छी लगती हैं। मैंने बिल्कुल सादा हुलिया अपना लिया था और हर वक्त जब आशीष घर पे आता, घर को एक न, अजीब सी नज़रों से देखता, जैसे कि इसके पीछे मैंने घर में किसी को बुलाया हो। चारों तरफ शहर में नज़र दौड़ाता, कभी मेरे कमरे में चला जाता, पूरे घर को ऐसे देखता जैसे कुछ ढूंढ रहा हो। जब मैं पूछती तो कहता कुछ नहीं, अपने काम से काम रखा करे। मैं नहीं जानती थी इसके साथ क्या मसला था, लेकिन इस वक्त वही मेरा सहारा था। बेटा भी था और मैंने हमेशा से ही बेटा ही समझा था, इसीलिए खामोशी से उसका रवैया बर्दाश्त करने पे मजबूर थी, क्योंकि आशीष के अलावा मेरा कोई दूसरा सहारा न था। बहरहाल मैं अपने ही उलझन का शिकार थी और ऊपर से बेटा भी शक्की मिजाज का था। अभी मैं ये मामला हल भी नहीं कर पाई थी कि एक नई मुसीबत आ गई थी कि बराबर वाली छत से कोई मुझे देखता था और मेरी तस्वीर भी ली थी। कहीं यही शख्स तो मुझे वॉशरूम में मेरे दिमाग में आने वाली नई सोच ने मुझे फिर से हैरानी में डाल दिया था। मैंने फिर से खुद को झूठी तसल्ली दी थी क्योंकि मैं वॉशरूम का कोना कोना देख चुकी थी।
कहीं ना तो कोई कैमरा लगा था और ना ही कोई ऐसा सुराग कि कोई झाँक सके। जो भी ढाल, लेकिन न्यू किसी का छत पे चुप करके मुझे देखना एक गलत ही हरकत थी। एक बार मेरे घर के दरवाजे पे दस्तक हुई। मैं उस वक्त किचन में खाने बनाने में बिजी थी क्योंकि आशीष के घर ऑफिस आने का टाइम आ गया था। मुझे लगा शायद वो आ गया है, लेकिन मैंने जैसे ही दरवाज़ा खोला तो एक 26 साल का नौजवान मेरे सामने खड़ा था। तकरीबन आशीष की उम्र का था। मुझे देखकर मुस्कुराने लगा। इसके हाथ में बिरयानी की प्लेट थी। कहने लगा, मैं पड़ोस से आया हूँ, आप लोग शायद नए नए इस घर में शिफ्ट हुए हैं, इसीलिए माँ ने कहा है पड़ोसी के यहाँ बिरयानी दे आओ। मैंने उसके हाथ से प्लेट पकड़ी तो वो अंदर आने के लिए कदम बढ़ाने लगा, लेकिन मैं इसके सामने खड़ी हो गई। मैंने कहा, बेटा तुम यहीं खड़े हो, मैं तुम्हें खाली प्लेट वापस करती हूँ। ये सुनकर तो वो हैरत में आ गया। कहने लगा कि मैं इतना भी छोटा नहीं हूँ कि आप मुझे बेटा कह दे, आप मुझसे बस कुछ ही साल तो बड़ी होंगी, इसीलिए मुझे बेटा मत कहे। इसके बाद सुनकर तो मैं हैरत से इसे देखने लगी थी। मैंने कहा कि मेरा बेटा भी तुम्हारी उम्र का है। ये बात सुनकर इसने भूरी आंखें फैलाकर मुझे देखा। कहने लगा, वो लड़का आपका बेटा है? मैं तो समझा कि आपका छोटा भाई है। ये कहकर वो बड़े ही आराम से घर के अंदर दाखिल हो गया। मैं तो इसे देखती ही रह गई। आशीष के आने का वक्त भी हो रहा था, इसीलिए मेरा दिल डर के मारे कांपने लगा था। बड़ा खुले मिजाज का लड़का था। कहने लगा, आपका नाम क्या है? मैंने कहा, तुम्हें क्या मतलब, तुम मुझे आंटी कह सकते हो। इस बात पे उसने अपनी धौएं भौएं ऊपर की थी। कहने लगा कि नहीं, अभी आप इतनी बूढ़ी नहीं हुई हैं, मैं आपको आंटी कहाँ से अच्छी खासी खूबसूरत और जवान है, मैं तो आपके नाम से ही आपको पुकारूंगा। यकीनन मैं भी आपकी तरह बहुत खूबसूरत हूँ। इससे पहले कि मैं इस तरह के ऐसे अंदाज पे गुस्सा करती, कहने लगा, चले नाम ना बताएं, एक कप चाय पिला दे, पड़ोसियों के भी कुछ हक होते हैं। ये कहकर सहन पे रखी कुर्सी पे आराम से बैठ गया। मैं किचन में आ गई, जल्दी से प्लेट खाली की, गैस पे चाय भी रख दी। मेरा दिल इस कदर इस बात पे घबरा रहा था कि कहीं आशीष आ गया तो न जाने किस नज़रों से मुझे देखेगा, क्या सोचेगा। वो खाली घर को भी यूं देखता है जैसे कोई घर में छिपा बैठा हो।
जल्दी जल्दी से मैंने एक कप चाय बनाई और इस लड़के को दे दी। मैंने कहा कि अपनी माँ से थैंक्स कहना और चाय पीकर बाहर जाते हुए दरवाज़ा बंद कर देना, मुझे ज़रा किचन में काम है। ये कहकर मैं किचन में रोटी बनाने चली गई, क्योंकि आशीष किसी भी वक्त पहुंचने वाला था और मैं उस लड़के से ज़्यादा बातचीत नहीं करना चाहती थी। दस मिनट बाद ही खाली कप इस लड़के ने किचन के दरवाजे पे मुझे अंदर पकड़ाया। कहने लगा, चाय भी आपकी तरह बहुत ही मीठी है, बहुत बहुत शुक्रिया। मैं फिर आपसे फुर्सत में मिलने आऊँगा और अपने घर वालों को भी लाऊंगा। ये कहकर वो घर के दरवाजे से बाहर चला गया और दरवाज़ा भी जाते हुए बंद कर गया। मैं तो उसकी बात सुनकर चकराकर रह गई थी। अभी मैं इस लड़की की बातों के बारे में सोच ही रही थी जब दरवाजे पे बड़ी जोर की दस्तक हुई। मैं तो बुरी तरह से कांप गई थी। जल्दी से किचन के दरवाजे से बाहर आई और मैं दरवाजे के पास पूछने लगी कि कौन है। आशीष की बड़ी गुस्से वाली आवाज़ सुनाई दी। कहने लगा, दरवाज़ा खोले, मैं हूँ, दरवाज़ा खोले। बड़े गुस्से से घर में दाखिल हुआ। मुझसे कहने लगा, घर से बाहर कौन निकल रहा था? आशीष की आंखें इस वक्त न जाने किस वजह से लाल थी। वो बहुत ही गुस्से में था। मेरी जुबान न चाहते हुए भी लड़खड़ाई थी। मैंने कहा, कोई पड़ोसी लड़का था, बिरयानी लेकर आया था। वो मेरे करीब आकर खड़ा हो गया। मेरी आंखों में आंखें डालकर कहने लगा कि किससे पूछ के दरवाज़ा खोला था आपने? क्या एक बात आपको समझ नहीं आती? यहाँ कोई भी आए आप दरवाज़ा नहीं खोलेंगी, किसी से बात नहीं करेंगी, कोई ज़रूरत नहीं है पड़ोसियों से मेलजोल बढ़ाने की। अगर आप अपनी हरकत से बाज नहीं आई तो मैं ताला लगाकर जाया करूँगा कल से। ये कहते ही वो सीधा अपने कमरे में गुस्से में चला गया। अपने कमरे का दरवाज़ा भी बड़ी जोर से उसने बंद किया था। मुझे लगता था कि जैसे मैं आशीष की माँ ना हूँ, उसकी खरीदी हुई गुलाम हूँ। वो मुझे मेरी सांस भी मेरी मर्जी से लेने नहीं देता था। बहरहाल मैंने खाना गर्म किया और आशीष के लिए खाना लगा दिया। खाने के दौरान भी वो मुझसे बार बार इसी लड़के के बारे में पूछता रहा और बार बार मुझे यही कहता रहा कि दोबारा मैं दरवाजे पे किसी को ना देख लूं। रात को मैं अपने कमरे में लेटी तो मेरे मोबाइल पे एक अनजान अननोन नंबर से मैसेज आने लगा। इसमें लिखा था कि आप बहुत ही खूबसूरत और प्यारी है।
मेरा दिल चाहता है आपसे जी भर कर बातें करूं और इतने हल्के रंग आप ना पहना करें। अगर आप नीले रंग के कपड़े पहने तो आप पे बहुत जचेंगे, जैसे कि आपने इस दिन सहन में पहना था। ये मैसेज पढ़कर मैं बुरी तरह से घबराई थी। इसका मतलब मेरा शक गलत नहीं था, वाकई कोई था जो मुझे देखता था। देखना तो चलो समझ में आता है, क्योंकि बहुत से घर थे जिनकी छतें थी, जिनकी छत हमारे घर से ऊंची थी और साफ साफ दिखाई देता था और मेरा किचन सहन में ही था, इसीलिए मेरा ज़्यादातर वक्त सहन में ही गुजरता था। लेकिन जो नज़रें मुझे खुद पे अपने वॉशरूम में उठती हुई महसूस होती थी, वो मुझे जीते जी मारती थी। मैंने फ़ौरन से मैसेज डिलीट किया और मोबाइल ऑफ कर दिया। इसी वक्त पसीने से तर हो चुकी थी। मुझ पे अजीबो-गरीब सी घबराहट छाने लगी थी। कौन था जो मेरी ज़िंदगी में और जहर घोलने की कोशिश कर रहा था? मैंने अपनी ज़िंदगी कभी भी खुशी से नहीं गुजारी थी। आशीष के पापा भी ऐसे ही थे, शक्की मिजाज के, और शायद मुझ पे इसीलिए इतना शक करते थे कि मैं कम उम्र की थी और वो मुझसे बाईस साल बड़े थे। मैं खूबसूरत भी बहुत थी, इसीलिए हर वक्त उनके शक का निशाना बनी रहती थी। उन्हें लगता था कि पता नहीं मैं किसी दूसरे लड़कों से चक्कर चला लूँगी। मैं बार बार उन्हें रो रो कर यकीन दिलाती, लेकिन उन्हें यकीन आता ही नहीं था। वो हर वक्त मेरे साथ किसी साये की तरह रहते थे और जब वो बीमार रहने लगे तो सारी जायदाद आशीष के नाम पे कर दी और इसके कान में बस यही भरते रहते, इस औरत का ख्याल रखना, इसे कभी भी घर की मालकिन न देना, इसे पाई पाई से मोहताज रखना, कहीं ये भाग न जाए, ये खूबसूरत है, इससे कोई भी शादी कर लेगा और तुम अकेले बेसहारा रह जाओगे। मैं चाहता हूँ सारी ज़िंदगी यह मेरे नाम पे गुजारे, सारी ज़िंदगी तुम्हारी माँ बनकर रहे। ये वो आखिरी अल्फाज थे जो मेरे पति ने मेरे बारे में अपने बेटे के दिमाग में किसी जहर की तरह भरे थे और वही जहर आशीष मेरे साथ उगलता रहता था। इसने कभी मेरी इज्जत माँ की हैसियत से नहीं की थी, मुझे कभी माँ की जगह नहीं दे रही। मैं बस इसके बाप की दूसरी बीवी थी। एक रोज मैं किचन में काम कर रही थी कि अचानक से मेरे दुपट्टे पे आग लग गई। चिल्लाती हुई मैं सहन में आई। जैसे ही मेरी चीखें तेज हुई, बराबर वाली छत पे वही नौजवान खड़ा था। मुझे चिल्लाते हुए देखा तो फौरन से नीचे उतरा और अपने घर की दीवार लांघकर मेरे कमरे में आ गया। इसने फौरन से मेरा जलता दुपट्टा फेंका, वरना मैं शायद बुरी तरह से जल जाती।
मैं उस वक्त बहुत घबराई हुई थी। इस नौजवान ने फौरन से सामने रस्सी पे पड़ी चादर उतारकर मुझ पे लपेटी, मुझसे पूछने लगा, मुझे कोई नुकसान तो नहीं हुआ? मैं ज़्यादा डरी हुई थी कि अचानक उसी वक्त मेरे घर का दरवाज़ा खुला। सामने आशीष था। इस वक्त इस लड़के को मेरे पास खड़ा देखकर गुस्से से मेरे पास आया और उस लड़की का गिरबान पकड़ लिया और इसे गुस्से से पूछने लगा, कहने लगा, तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई मेरे घर में आने की? मैंने कहा, आशीष इसका गिरबान छोड़ो, इस लड़के ने तो मेरी जान बचाई है। मेरे दुपट्टे को आग लग गई थी, हालांकि अभी भी सहन में गिरा हुआ है, दुपट्टा जल रहा था। मेरी बात सुनकर उसने गुस्से भरी नजरें से मुझे देखा, कहने लगा, तुम चुप रहो, समझे तुम, तुमसे तो मैं बाद में बात करूंगा। इस लड़के के हथकंडे से किसी और को बेवकूफ़ बनाना। मुझे कहकर इस लड़के का गिरवान पकड़ते हुए निचोड़ने लगा, कहने लगा, तुम जिस मकसद के लिए यहाँ आने आए हो ना, मैं कभी पूरा नहीं होने दूंगा। मैंने कहा, आशीष गलत समझ रहे हो, मैं माँ हूँ तुम्हारी, क्यों मुझे इन बातों से जलील कर रहे हो? मैं रोने लगी। इस लड़के ने एक झटके से अपना गिरवान आशीष से छुड़वाया और कहने लगा कि मैं इंसानियत के नाते यहाँ पे आया था, उनका दुपट्टा जल रहा था, उनको आग लग सकती थी, मेरा और कौन सा मकसद हो सकता है? अपनी घटिया सोच अपनी हद तक ही रखो तो सही होगा। आशीष इस लड़के से कहने लगा था, क्यों, क्या ये तुम्हारी माँ लगती है? क्यों आए थे यहाँ इसे बचाने? दुपट्टा जल रहा था तो जलने देते, तुम्हें क्या तकलीफ थी? यह सुनकर मैं तो हैरत से आशीष की तरफ देख रही थी, यानी कि इसे कोई फर्क नहीं पड़ता था कि मैं जीऊं या मर जाऊं। वो लड़का कहने लगा कि मेरी कुछ भी है या नहीं मैं नहीं जानता, लेकिन अगर उन्हें कुछ भी नुकसान पहुंचेगा और मैं अगर देखूंगा तो मैं ज़रूर उन्हें बचाने आऊँगा, तुमसे जो होता है कर लो। ये कहकर आशीष उसके मुंह पे थप्पड़ मार दिया। इस लड़के ने भी अपना हाथ नहीं रोका था, दोनों ही गुस्से से लाल हो चुके थे। ये देखकर तो मैं परेशान होकर रह गई थी। बड़ी मुश्किल से मैंने दोनों को पीछे हटाया। इस लड़के के आगे हाथ जोड़े कि तुम जाओ यहाँ से। वो लड़का आशीष को घूरता हुआ दरवाजे जाने की बजाय इसी दीवार से वापस लांग कर गया था। ये देखकर आशीष बड़े अजीब अंदाज से मेरे पास आया, मेरी दोनों बाजू पकड़ ली और कहने लगा, तो यहाँ से बुलाती हो अपने आशिक को। फिर कहने लगा कि जो तुम चाहती हो वो मैं होने नहीं दूंगा, मैं तुम्हारा गला दबा दूंगा, इसी सहन में तुम्हें मारकर गाड़ दूंगा, लेकिन ये मत समझना कि तुम्हें छोड़ दूंगा। वो तो जैसे सारी तमीज ही भूल गया था। इसके बाद आशीष घर के बाहर ताला लगाकर जाने लगा। इसीलिए बराबर घर की दीवार पे करंट की वायर लगा दी थी ताकि कोई भी घर पे न आ सके। रात को मेरे मोबाइल पे एक ऐसा मैसेज आया कि मेरे तो होश उड़ गए। इस मैसेज पे लिखा था कि वॉशरूम में आओ, मैं तुम्हें देखना चाहता हूँ। यह सुनकर तो मेरे होश उड़ गए। अब तक कि मैं शक की समझ रही थी, शायद मेरा वहम है कि कोई वॉशरूम से मुझे देखता है, लेकिन ये सच था, मेरा वहम नहीं था। कौन था वो शख्स? मेरा दिल बैठने लगा था। मैंने मोबाइल ऑफ करके रख दिया, लेकिन फिर भी मुझे पूरी रात नींद नहीं आई थी। मैं जागती रही। सुबह जब मेरी नौकरानी आई तो मैं बुखार में पड़ी थी। मैंने इसकी मिन्नत की, वे एक रात मेरे पास रुक जाए, मैं बीमार हूँ, कोई ख्याल रखने वाला नहीं है। वो मेरी बात सुनकर मान गई। रात हुई, आशीष के आने का वक्त हुआ तो मैंने नौकरानी को अपने कमरे में छुपा लिया। मैं नहीं चाहती थी कि आशीष को इस बात का पता लगे कि घर में मेरे अलावा कोई और भी है। मैंने आशीष को खाना दिया और अपने कमरे में जा में जाते ही कमरे की लाइट बंद कर दी और खुद को कमरे में छुप गई, क्योंकि जो कोई भी था वो मेरे कमरे में आकर मुझे झांकता था। वॉशरूम में कोई कैमरा न था। मैंने अपनी नौकरानी को चादर ओढ़ाई और उसे वॉशरूम जाने को कहा। वे वॉशरूम चली गई। मैं अपने कमरों के पर्दे के पीछे छिप गई। कुछ देर बाद यही हुआ था। मेरे कमरे का दरवाज़ा बड़ी आहिस्ता से खुला था। एक शख्स खुद पर एक शॉल ओढ़े मेरे कमरे में दाखिल हुआ और पहले वॉशरूम के दरवाजे के छोटे से हॉल से वॉशरूम के अंदर झांकने लगा। मैं फौरन पर्दे से बाहर निकली और पीछे से उस शख्स को दबोच लिया और शोर मचा दिया। वो शख्स मुझे अंधेरे में तो नजर नहीं आ रहा था, मगर वो मुझसे अपने आप को छुड़वा रहा था। शोर की आवाज़ से आशीष मेरे कमरे में आ गया। जैसे ही लाइट खोली, नौकरानी भी वॉशरूम से बाहर निकल आई। सामने खड़े शख्स को देखकर मेरे तो होश उड़ गए। वो तो मेरा पहला पति था जिसने मेरी बचपन में शादी हुई थी।
लेकिन वो शादी के बाद मुझे छोड़कर चला गया था। मालूम हुआ कि इसने किसी और से शादी कर ली है और मुझे तलाक दे दी थी। इसे यहाँ देखकर मुझे हैरत हुई। वो बताने लगा इसे दूसरी लड़की पसंद थी, इसीलिए उसने शादी कर ली थी और मुझे तलाक देकर चला गया था। लेकिन शादी के चंद साल बाद इस लड़की की मृत्यु हो गई और इस शख्स ने दूसरी शादी नहीं की। अपने बेटे को भी अकेला ही पाला। लेकिन इसने मुझे अपने घर के बराबर वाले घर में देखा तो इसे मेरे बारे में मालूम हुआ कि उसे अफसोस होने लगा। वो मुझे अपनाना चाहता था और इस मामले में कई बार आशीष से बात कर चुका था, लेकिन आशीष नहीं माना। इसीलिए इसने अपने बेटे को हमारे घर भेजना चाहा, लेकिन आशीष से इसकी लड़ाई हो गई। जबकि मैं नहाने जाती थी, दरवाजे बंद होने की आवाज़ के उसके कमरे के वॉशरूम में जाती थी और वो दीवार लांघ कर मेरे घर आ जाता था। पहले ये देखता कि कहीं मैं जल्दी बाहर तो नहीं आ जाऊंगी, फिर वो मेरे मोबाइल को खोलकर उसमें से मेरा नंबर लेने लगता कि मुझसे बात कर सके। यह सब कुछ इस शख्स ने आशीष को मिन्नत की कि वो मेरे साथ जुल्म न करे और मेरी शादी तुमसे करवा दे। पहले तो आशीष नहीं माना, लेकिन बाद में इसने खुद मेरी शादी उस शख्स से करवा दी। आज की कहानी आपको कैसी लगी, इस कहानी के बारे में कमेंट करके हमें ज़रूर बताएं। वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में घंटी को दबाकर ऑल पे कर ले ताकि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिले। मिलती हूँ अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।